हमारे चैनल से आधार लिंक करने की कोई ज़रूरत नहीं, सिर्फ सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं आनंद आप सभी का स्वागत करता हूं Auto Saar में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कार की accessories कब और कहां से परचेज करनी चाहिए। अगर आप भी नई गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, आपको भी समझ में आ जाएगा कि accessories को कैसे प्लान करते हैं, कौन सी accessories खरीदनी चाहिए, कौन सी नहीं खरीदनी चाहिए, और खरीदनी चाहिए तो कब खरीदनी चाहिए और कहां से खरीदनी चाहिए। देखिए, कार जो हमारी डिलीवर होती है हमें, उसमें ऑलरेडी मोस्टली accessories लगी होती हैं, बट फिर भी इसके अलावा भी कोई ऐसी कार नहीं है जिसमें हमें ये फील हो कि नहीं अब मुझे इसमें कुछ नहीं चाहिए। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हमें ज़रूर चाहिए होता है जो हमें आफ्टर आफ्टर मार्केट उस पर डिप्लॉय कराना पड़ता है या उस पर इंस्टॉल करवाना पड़ता है। एक कार है जिसमें सारी accessories आपके हिसाब से लगी हुई हैं, फिर भी आप उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक अलग से accessories लगवाएंगे। जैसे ऑलरेडी इतना बढ़िया सीट कवर दिया हुआ है, फिर भी आप उस पर सीट कवर लगवाएंगे कि नहीं, जो अच्छा सीट कवर है वो बचा रहना चाहिए। गाड़ी पे कोटिंग कराएंगे कि नहीं, जो गाड़ी का पेंट है वो सेफ रहना चाहिए। आगे बम्पर गार्ड लगा देंगे कि जो बम्पर दिया हुआ है वो सेफ रहे, उस पर कोई स्क्रैच ना आए। पीछे बम्पर गार्ड लगा देंगे। दुनिया भर की चीजें हैं, लेकिन गाड़ी में किसी भी तरह का मॉडिफिकेशन जिससे गाड़ी का जो साइज है उसमें कोई चेंज आता है या गाड़ी का जो फ्रेम है उसमें कोई चेंज आता है, वो इलीगल है टोटली तरीके से। चाहे वो बम्पर की बात कर लीजिए या आप ये कह लीजिए कि कोई आपने अलग से वो रॉड लगवा रखी है जिसमें आपने झंडे लगवा रखे हैं, वो भी इलीगल है। आप डिग्गी खोले कुछ भी कैरी कर रहे हो जिसमें सामान बाहर निकला हुआ है तो वो भी इलीगल है। बेसिकली जैसी ही आपकी गाड़ी आपको बना के दी गई है उसमें अगर आप साइज मॉडिफिकेशन करते हैं किसी भी तरह का तो वो इलीगल है। चलिए खैर ठीक है, लीगल इलीगल की बात अभी हम बाद में करेंगे। हमारा अभी मोटिव जो है वो ये है कि कार की accessories कब और कहां से परचेज करनी चाहिए। मैं आपको ये सब इसलिए बता रहा था कि कार की accessories purchase करने से पहले हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमें क्या परचेज करना है और क्या नहीं परचेज करना है। तो मेरे हिसाब से कार की डिलीवरी लेते समय आपको सिर्फ दो या तीन चीज ही परचेज करनी चाहिए डीलर से, जिसमें एक तो आपका है फ्लोर मैट, ठीक है। दूसरा आपका होता है जो डिवाइन, जिसको हम लोग बोलते हैं कि भाई अगर आप भगवान की मूर्ति वगैरह रखना चाहते हैं उसके डैश पे तो आप वो रख सकते हैं। तीसरा जो होता है वो होता है आपका मड गार्ड। अगर आप रेनी सीजन के आसपास गाड़ी नहीं ले रहे हैं तो मड गार्ड का आप बाद में भी प्लान कर सकते हैं, क्योंकि डीलर इसके लिए हैवीली चार्ज करता है।
लेकिन जो मड फ्लैप होता है या जो फ्लोर मैट जिसको हम बोलते हैं, ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, ये आप ज़रूर खरीदें। चाहे तो अगर आपको इसमें भी पैसा बचाना है तो आप अपनी गाड़ी के लिए बाहर से आफ्टर मार्केट खरीदिए और जब भी आप गाड़ी डिलीवरी लेने जाएं तो वो वहाँ पे रख दीजिए, गाड़ी के अंदर लगा दीजिए मैट, उसके बाद ही आप गाड़ी डिलीवरी लीजिए। क्योंकि वो नीचे का फ्लोर जो है वो गंदा हो जाता है तो वो अच्छा नहीं लगेगा आपको। नई गाड़ी है, फ्लोर गंदा है तो ऑब्वियस बात है बाद में उसको सफाई करवानी पड़ती है वो प्रॉपर, उसके बाद ही आप उसमें मैट लगा सकते हैं। तो शुरू से ही मैट लगा रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है। दूसरा ये है कि भाई भक्ति भावना है, आस्था है, तो भगवान की फ़ोटो या मूर्ति कुछ तो ज़रूर होनी चाहिए। वो भी आप चाहे अपने घर से ला के लगा सकते हैं या आफ्टर मार्केट खरीद के भी लगा सकते हैं। लेकिन आपको दौड़ना भागना ना पड़े, इस वजह से आप ये दो चीज़ें डीलर से ही परचेज कर सकते हैं। तीसरी जो चीज़ है वो जो मैंने आपको बताया आपको कि मड गार्ड, वो भी डीलर से परचेज कर लीजिए। थोड़ा ज़्यादा पैसा लेते हैं वो, बट ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। हाँ, लेकिन रेनी सीज़न के आसपास अगर आप गाड़ी परचेज नहीं कर रहे हैं तो आफ्टर मार्केट जाइए, आपको सस्ता भी पड़ेगा और अच्छा भी मिलेगा। अब कुछ चीज़ें हैं जो मैं मना कर रहा हूँ डीलर से नहीं लेना है, उसके लिए दो चीज़ें हैं। एक तो आपको डीलर वो क्वालिटी कभी कभी नहीं दे पाता है, ठीक है, मोस्टली दे देते हैं वो, बट कभी कभी डीलर आपको वो क्वालिटी नहीं दे पाता, या हो सकता है उनके पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं होते। अगर आप आफ्टर मार्केट ट्राई करेंगे तो आपको ज़्यादा ऑप्शंस मिलेंगे एक्सप्लोर करने के लिए। हो सकता है वो कलर आपको पसंद ना हो, हो सकता है वो डिज़ाइन आपको पसंद ना हो। होता क्या है कि डीलर से तो हम गाड़ी ले लेते हैं, साथ में accessories खरीद लेते हैं, बाद में जब हम मार्केट में जाते हैं कुछ और काम करवाने के लिए और हमें वो accessories दिखती है जो हमने डीलर से परचेज किया है, तो हमें लगता है ओ यार काश कि मैं यहाँ से ले लेता तो ज़्यादा अच्छा रहता। तो ये काश की जो स्थिति है उसको टालने के लिए ही मैं बता रहा हूँ आपको। सबसे अच्छा ये होता है कि आप आफ्टर मार्केट जाइए, आराम से ढूंढिए क्या चाहिए आपको, किस शॉप पे सस्ता मिल रहा है, किस शॉप पे महंगा मिल रहा है, किस शॉप पे इंस्टॉलेशन करवाना ज़्यादा अच्छा रहेगा, ये सब आप अपने हिसाब से डिसाइड कीजिए और थोड़ा समय दीजिए गाड़ी के साथ। उसके बाद देखिए कि एक्चुअल में वो चीज़ की नीड भी है आपको, या सिर्फ आप बस ऐसे ही लोग लगवाते हो तो मैं भी लगवा रहा हूँ, या ये वाला सिचुएशन आपके साथ है। नहीं, एक्चुअल नीड समझिए, कुछ दिन चलाइए गाड़ी को, चलने दीजिए जिस कंडीशन में वो आई है। अब होता क्या है, बहुत से लोग कहते हैं भैया जैसे ही गाड़ी निकली तुरंत ही दम एसेसरीज वाले दुकान में ले आकर खड़ी कर दो, भाई फटाफट सामान लगा इसमें। प्लीज़ टाइम दीजिए, थोड़ा टाइम दीजिए गाड़ी को। दूसरा ये चीज़ है कि आप किसी भी तरह का इलेक्ट्रिकल सामान या इलेक्ट्रॉनिक सामान मत लगवाइए गाड़ी में। आपने नई गाड़ी ली है, कोई अगर उसमें कोई भी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक सामान लेते हैं या लगवाते हैं तो आपको भी पता है उसकी वारंटी वॉइड हो जाती है। ऐसे में आप फर्स्ट सर्विस कराने गए और वहाँ पे कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उसको बोलोगे सर्विस सेंटर वाले को कि भाई ये प्रॉब्लम आ रही है, उसने देखा, वो देखते ही हैं, सीधी सी बात है। आपकी जब गाड़ी आती है तो वो देखते ही हैं कि आपने आफ्टर मार्केट क्या लगवाया है, जिससे कि वो कहीं ना कहीं आपको ब्लेम कर सकेंगे सर ये तो आउट ऑफ वारंटी हो गई क्योंकि आपने ये चीज़ें कटिंग करवाई है, यहाँ से वायर कट हुआ है। इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक सामान लगाने में मोस्टली वायर कट्स होते हैं, इसी वजह से वारंटी वॉइड हो जाती है।
तो दो काम आप कर सकते हैं इसके लिए, या तो आप शुरुआती दौर में इसको ना लगवाएं अपनी गाड़ी में, कोई भी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक सामान जिसमें पार्किंग सेंसर है, पार्किंग कैमरा है और उसके बाद म्यूजिक सिस्टम है, या कोई भी अलग तरह की L E D light, D R L, external जो भी चीज़ें हैं, या आपने अलग से प्रोजेक्टर हेडलैम्प लगवा दिए, या प्रोजेक्टर हेडलैम्प की जगह बेसिकली आपने क्या किया कि एल ई डी लाइट्स लगवा दी जो कि हायर कैपेसिटी की थी, कहीं ना कहीं आपके गाड़ी को ये इफेक्ट करती है। इसी वजह से इसको ध्यान में रखते हुए इलेक्ट्रिकल वारंटी को अवॉइड किया जाता है कि अगर आप ये काम करते हैं तो फिर ये रिस्क आपका है। तो इस तरह की कोई एसेसरीज आप मत लगवाइए। हाँ, एक सर्विस हो जाने दीजिए, दो सर्विस हो जाने दीजिए, उसके बाद आप लगवाएंगे तो कंपनी भी आपको भी वारंटी देने से मना नहीं कर पाएगी। और हाँ, लेकिन उसके बावजूद भी आप ये सब लगवाने से पहले एक बार डीलर से जरूर पूछ लीजिएगा कि मैं ये चीज़ इंस्टॉल करवाना चाहता हूँ, इससे मेरी वारंटी वॉइड होगी या नहीं होगी। तो ये एसेसरीज का बड़ा पंगा रहता है इसमें। आप एसेसरीज लगवाना तो चाहते हैं लेकिन सोच समझ के लगवाइए। आफ्टर मार्केट देखिए, हो सके तो ब्रांड के साथ जाइए। कुछ चीज़ें हैं जो ऑटोकॉप वगैरह की पार्किंग सेंसर काफ़ी अच्छे होते हैं, थोड़ा सा महंगे ज़रूर होते हैं बट वो काफ़ी अच्छे होते हैं और वो वायरिंग भी कट नहीं करते हैं आपकी, ठीक है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा आपको कि पहले तो आप गाड़ी घर ले आइए, आराम से उसको थोड़ा समय दीजिए, गाड़ी आपको समझ सके, आप गाड़ी को समझ सके, दोनों लोग एक दूसरे को समय दीजिए थोड़ा। बाइक की भी बात कर रहा हूँ मैं, सिर्फ कार की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, बाइक की बात कर रहा हूँ। बाइक में भी कोई एसेसरीज मत लगवाइए आप, सिवाय सीट कवर के। बाइक में भी अगर आपका कंफर्टेबल सीट कवर मिल जाता है तो बहुत अच्छा है, कोई ज़रूरत नहीं लगवाने की, बट मोस्टली बाइक्स में नहीं मिलता है। सीट कवर से मुझे याद आया कि अभी मेरे फ्रेंड ने वरना ली है टॉप मॉडल, उन्होंने सीट कवर लगवाया है। अभी बताइए कि वरना जो टॉप मॉडल है जिसमें इतना सारा फीचर सीट में ही दिया हुआ है, उस पर अगर आपने सीट कवर लगवा दिया तो फिर फ़ायदा क्या हुआ आपके टॉप कवर टॉप मॉडल लेने का। इस तरह की बहुत सारी गलतियां या अनजाने में इस तरह से काम हो जाते हैं। पहली बात तो मेरे हिसाब से सीट कवर लगवाना ही नहीं चाहिए। जो कंफर्टेबिलिटी आपको इंजीनियर्स डिजाइन करके दे रहे हैं सीट के साथ, उसको आपने ओवरराइड कर दिया, ये बहुत दिक्कत की बात है। वो कंफर्ट के हिसाब से आपकी सीट डिजाइन हुई थी। अब कुछ लोग कहते हैं कि भाई बकेट सीटिंग नहीं है तो बकेट सीटिंग लगवाएं, पूरी पूरी सीट नहीं लगवा लीजिए, ठीक है, लेकिन सीट कवर लगवाना ये गलत है। उसको प्रोटेक्ट करने के लिए तो आप सीट कवर लगवाते हैं कि सीट कवर मेरा प्रॉब्लम में आएगा, कम से कम सीट को कुछ नहीं होगा, मेरा जो सीट पे ऑलरेडी फैब्रिक आया है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, जो भी होगा मेरे सीट कवर को होगा। ऐसा कब होगा? जब आप सीट कवर निकाले रहेंगे और सिर्फ सीट को यूज़ करेंगे। अगर आपने शुरुआत में ही सीट कवर लगवाया है, इसका मतलब आप हमेशा सीट कवर लगवाएंगे, तो वो चीज़ें आपकी प्रोटेक्ट तो रहेंगी, लेकिन वो किसके लिए प्रोटेक्ट कर रहे हो आप? तो सबसे अच्छा यही होता है कि आप जो सीट कवर लगा हुआ मिला है कंपनी से उस पर ही गाड़ी चलाइए। उसको कोई नुकसान होता है या कहीं से आपको लगता है तो उसके ऊपर सीट कवर लगवा लीजिएगा।
दो फायदे होंगे, एक तो पैसा आपका बाद में खर्च होगा, दूसरा तब तक आपको जानकारी हो चुकी होगी कि किस तरह का सीट कवर लगवाना चाहिए, किस तरह का नहीं लगवाना चाहिए, लगवाना चाहिए भी कि नहीं लगवाना चाहिए। हो सकता है कि जो सीट कवर में प्रॉब्लम है मेरे फिलहाल, मैं उसको रिपेयर करके काम चला लूँ। देखिए, कुल मिला के मेरा कहने का सिर्फ यही मतलब है कि जो भी एसेसरीज आप लगवाएं उसके लिए समय दें अपनी गाड़ी को, ताकि आपकी गाड़ी आपको बता सके कि इस चीज़ की आपको ज़रूरत है। जैसे रिवर्स पार्किंग कैमरा की बहुत लोगों को ज़रूरत होती है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि एटलीस्ट फर्स्ट सर्विस तक का वेट कर लीजिए, उसके बाद ही रिवर्स पार्किंग कैमरा लगवाइए। फर्स्ट सर्विस तक आप अपनी गाड़ी को भी समझ चुके होते हैं, थोड़ा गाड़ी चला भी चुके होते हैं, अपने हिसाब से चलती भी है। उसके बाद आप उस accessories को लगवाएंगे तो आपके काम की भी होगी। इलेक्ट्रिकल वारंटी भी अवॉइड करने से पहले आप जाके सर्विस सेंटर में पूछ भी सकते हैं कि क्या इससे ये प्रॉब्लम होगी कि नहीं होगी, किस कंपनी का लगवाएं, किस कंपनी का नहीं लगवाएं, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। शुरुआत में क्या होता है, जब हम गाड़ी ले रहे होते हैं तो हम बड़े जोश में होते हैं, उस समय हम नहीं देखते कि कौन सी चीज़ पाँच सौ रुपये की आ रही है, छः सौ रुपये, क्योंकि बात तो लाखों की हो रही है। उस समय कोई दो चार पाँच सौ रुपये की चीज़ हमें समझ में नहीं आती, हमें लगता है ठीक है लगा दो यार, अच्छा है, कोई बात नहीं, चार पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लग रहा है लगा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सात हज़ार रुपये लग रहा है, आठ हज़ार रुपये लग रहा है लगा दो। लेकिन यही चीज़ आप आफ्टर मार्केट लगवा लीजिए, उससे अच्छा और उससे कहीं कम कीमत का मिल जाएगा। साथ के साथ आप उस पर जाके अपने डिज़ाइन मनपसंद चूज़ कर सकते हैं, अपना मनपसंद कलर चूज़ कर सकते हैं। खैर जो भी चीज़ें हो इस तरह की, तो आपको एसेसरीज खरीदते समय ये चीज़ें ध्यान देनी चाहिए कि गाड़ी के साथ समय दीजिए और उसके बाद क्या एसेसरीज लगानी है वो आपको समझना पड़ेगा कि क्या ज़रूरत है आपको। जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है उसको गाड़ी में मत लगवाइए, कोई ज़रूरत नहीं। गाड़ी आपको चलानी है, आप अपने हिसाब से तय कीजिए मुझे क्या चीज़ लगवाना है, क्या चीज़ नहीं लगवाना है। दूसरों के कहने पर मत जाइए, ये लगवा लूँ अच्छा लगता है, ये लगवा लूँ अच्छा लगता है। अगर आपको अच्छा लगता है तो, तो ठीक है, दूसरे को अच्छा लगता है इसलिए आप अपनी गाड़ी में लगवाएंगे तो फिर ये तो सेंस नहीं बनता है इस चीज़ का। तो आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको लगता है कुछ जो मैंने मिस आउट किया हो इस वीडियो में, या आपको लगता है कुछ कि जो एसेसरीज ज़रूरी हैं और शुरुआत में ही इस चीज़ को लेना चाहिए, लगाना चाहिए, तो आप उसको भी कमेंट में बता सकते हैं। मैं उसको पिन कर सकता हूं ताकि लोगों को पता चल सके कि नहीं ये एसेसरीज भी ज़रूरी चीज़ है। जो मैंने तीन एसेसरीज का नाम लिया था उसके अलावा ये एसेसरीज भी ज़रूरी हैं जो आपको अपने गाड़ी में लगवाना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, और उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, इसलिए आप लाइक जरूर कीजिएगा और आप हो सके तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। आप सबसे विदा लेना चाहता हूं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं आनंद, नमस्कार।